नमस्कार, मैं प्रिया। आज है इकतीस जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में एक सौ उनचास ITI को विकसित करेगी सरकार और Tata Tech. अगले तीन दिनों तक ठंड से बिहार वासियों को कोई राहत नहीं। सीएचओ, एएनएम और आशा को मिलेगी अतिरिक्त राशि। बिहार में मिले कोविड 19 के 1000 से ज्यादा मामले। चौथे राउंड की काउंसलिंग का शिक्षक अभ्यर्थियों को है इंतजार। अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार में एक सौ उनचास ITI को विकसित करेगी सरकार और Tata Tech. बिहार के सभी एक सौ उनचास सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में विकसित करने को लेकर बिहार सरकार और Tata Tech के बीच में एमओयू पर आज हस्ताक्षर होने की उम्मीद जताई गई है। मिली जानकारी के अनुसार श्रम संसाधन मंत्री जीवेश कुमार ने बताया है कि इस एमओयू के तहत, इस परियोजना के तहत कुल मिलाकर चार हजार छह सौ छह करोड़ रुपए का निवेश होगा। इसके बाद ही Tata Tech की तरफ से ITI में तेईस नए एडवांस कोर्स संचालित होंगे। वैसे पहले चरण में नए वित्तीय वर्ष में साठ ITI को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में विकसित करने का लक्ष्य पूरा होगा। इसमें उद्योग क्षेत्र की जरूरतों के हिसाब से युवाओं को ट्रेनिंग की सुविधा और फिर शिक्षण की व्यवस्था होगी। दूसरे चरण में बाकी बचे ITI को इसी पैटर्न पर विकसित करने का काम पूरा होगा। मंत्री जी ने बताया है कि टाटा टेक्नोलॉजी एक सौ उनचास सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को सभी सुविधाओं से तैयार करने के लिए यह कदम उठाने जा रही है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे Shri Krishna Singh की। Bihar Kesari डॉक्टर Shri Krishna Singh का निधन आज ही के दिन साल उन्नीस सौ इकसठ को हुआ था। आज हम उन्हीं की बात करेंगे। Shri Krishna Singh भारत के अखंड बिहार राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री थे। उनके सहयोगी डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह उनके मंत्रिमंडल में उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री के रूप में आजीवन साथ रहे। उनके मात्र दस वर्षों के शासनकाल में बिहार में उद्योग, कृषि, शिक्षा, सिंचाई, स्वास्थ्य, कला और सामाजिक क्षेत्र में उल्लेखनीय काम हुए। उनके शासनकाल में संसद के द्वारा नियुक्ति फोर्ड फाउंडेशन के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री श्री एपेलवी ने भी अपनी रिपोर्ट में बिहार को देश का सबसे बेहतर शासित राज्य माना था और बिहार को देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बताया था। चौथे राउंड की काउंसलिंग का शिक्षक अभ्यर्थियों को इंतजार। बिहार में शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया को इन दिनों जोर शोर से पूरा किया जा रहा है। प्रारंभिक स्कूल में नब्बे हजार सात सौ बासठ शिक्षकों के रिक्त पदों में अभी तक तीन फेज में हुई काउंसलिंग में मात्र बयालीस हजार नौ सौ दो शिक्षक अभ्यर्थियों का ही चयन हो सका है। सैंतालीस हजार आठ सौ साठ पद रिक्त रह गए हैं। दो चरणों में अड़तीस हजार चौदह शिक्षक अभ्यर्थी चयनित हुए थे। वहीं तीसरे फेज में सत्रह से अट्ठाईस जनवरी तक हुई लगभग तेरह राउंड की बैठक में और इस इकाइयों में काउंसलिंग में बारह हजार चार सौ पंचानवे पदों में से चार हजार आठ सौ अट्ठासी शिक्षक अभ्यर्थी मिले। इसी तरह छठे चरण में अब तक तैंतालीस हजार अभ्यर्थियों का चयन हो चुका है। अब बाकी बचे अभ्यर्थियों के अगले महीने चौथे राउंड की काउंसलिंग का इंतजार है। मिली जानकारी के अनुसार किसी कारण से जिस नियोजन इकाई में काउंसलिंग पूरी नहीं हो सकी है, वैसे नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग फरवरी में कराने का लक्ष्य रखा गया है। शिक्षा विभाग ने यह लक्ष्य तय किया है कि चयनित सभी शिक्षक अभ्यर्थियों को पच्चीस फरवरी को निर्धारित तारीख पर ही नियुक्ति पत्र दे दिया जाए।
कोविड 19 से जान गंवाने के बाद अनुदान के लिए आए इतने मामले। बिहार में कोविड 19 की तीसरी लहर देखने को मिल रही है। हालांकि इससे पहले की दोनों लहरों में कई लोगों ने जान गंवाई, वहीं इस बार भी कई लोगों की जान जाने की खबर सामने आई है। हालांकि बिहार सरकार की तरफ से जान गंवाने वालों को अनुदान राशि के रूप में चार लाख रुपए देने का प्रावधान है। ऐसे में इस राशि को प्राप्त करने के लिए हर दिन परिजनों से सरकार के पास आवेदन आ रहे हैं। अद्यतन रिपोर्ट की माने तो अब तक सरकार के यहाँ पर ग्यारह हजार नौ सौ उन्नीस आवेदन अनुदान के लिए आ चुके हैं। इनमें नौ हजार छह सौ छप्पन आवेदकों का अनुदान भुगतान किया जा चुका है। सत्रह सौ छब्बीस आवेदक के भुगतान की प्रक्रिया लंबित है। पुख्ता दस्तावेज नहीं होने से स्वास्थ्य विभाग के स्तर पर ही पांच सौ उनहत्तर आवेदकों का आवेदन खारिज किया जा चुका है। अनुदान भुगतान को लेकर हाल ही में मुख्य सचिव के स्तर पर हुई समीक्षा बैठक में जिलों को इसमें और तेजी लाने को कहा गया है। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ ने निकाली रिक्तियां। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ने हेड कांस्टेबल फायर जो केवल पुरुष के लिए है, इसमें ही कुल मिलाकर ग्यारह सौ उनचास पदों पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू या समकक्ष कोई डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख चार मार्च दो हजार बाईस तक आधिकारिक website C I S F R E C double T dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। बिहार में टला बड़ा रेल हादसा। बिहार के बेगूसराय जिले में बीते दिन एक बड़ा रेल हादसा होते होते रह गया। मिली जानकारी के अनुसार saharsa से दिल्ली जाने वाली पूर्बिया एक्सप्रेस ट्रेन का इंजन दो भागों में बट गया। इस हादसे के बाद यात्रियों के बीच में अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि यह हादसा लोहिया नगर गुमटी के पास हुआ। सूचना मिलने के तुरंत बाद मौके पर रेलवे के अधिकारी हालांकि पहुंच गए, जहां पर उन्होंने मामले को संभाला। दरअसल हुआ कुछ यूं कि पूर्विया एक्सप्रेस ट्रेन की कमिंग टूटने की वजह से दो पार्ट में यह बट गया, जिसके बाद यात्रियों में अफरा तफरी मच गई थी। लंबे समय तक निलंबित नहीं रखे जाएंगे अफसर। बीते दिन patna हाईकोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का हवाला देते हुए साफ शब्दों में कहा है कि किसी भी निलंबित अधिकारी को लंबी अवधि के लिए निलंबित नहीं रखा जा सकता। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि patna हाईकोर्ट ने उक्त आदेश निलंबित अंचलाधिकारी राकेश कुमार की तरफ से दायर याचिका पर सुनवाई के दौरान कही है। इस दौरान याचिकाकर्ता के अधिवक्ता अखिलेश दत्त वर्मा ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए निर्णय के अनुसार यदि लंबी अवधि तक निलंबित कर्मी के विरुद्ध जांच पूरी नहीं की जाती तो निलंबन को रद्द करना होगा, जिसके बाद ही अब कोर्ट ने संबंधित अधिकारी को छह महीने के अधिकतम समय सीमा के भीतर शुरू किए गए अनुशासनात्मक कार्रवाई को जल्द पूरा करने का आदेश दिया है। चुनावी सॉफ्टवेयर से इंटर में लगेगी शिक्षकों की ड्यूटी। मंगलवार से इंटर की परीक्षा शुरू होने वाली है। इस परीक्षा में इस बार शिक्षकों की ड्यूटी खास अंदाज में लगाई जाएगी। चल रही मीडिया खबरों के अनुसार इंटर की परीक्षा में इस बार शिक्षकों की ड्यूटी लॉटरी सिस्टम से लगाई जा रही है। चुनाव ड्यूटी बांटने में इस्तेमाल होने वाले सॉफ्टवेयर की मदद से शिक्षकों की तैनाती की जाएगी, जिससे एक फायदा तो ये होगा कि शिक्षक मनचाही स्कूल में ड्यूटी के लिए सिफारिश नहीं कर पाएंगे। इसके साथ ही अधिकारी भी जाकर किसी को अपनी पसंदीदा जगह अब नहीं दे पाएंगे। डीईओ संजय कुमार की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार राज्य भर में ये सिस्टम लागू किया जा रहा है। पहले की परीक्षा में कुछ शिक्षक की तैनाती लॉटरी सिस्टम से की जाती थी, मगर इस साल सभी शिक्षकों की तैनाती रैंडमली भी होगी।
बिहार में मिले कोविड 19 के 1000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर बारह मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या पैंसठ पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में अठारह, अरवल में पांच, औरंगाबाद में बारह, बांका में पंद्रह, बेगूसराय में एक सौ सोलह, भागलपुर में चौवालीस, भोजपुर में तेईस, बक्सर में तीस, दरभंगा में नौ, east Champaran में सैंतीस, गया में छह, गोपालगंज में इकतीस, Jamui में सत्रह, jehanabad में चार, kaimur में पंद्रह, katihar में बाईस, खगड़िया में चार, kishanganj में सत्ताईस, lakhisarai में छह, madhepura में सड़सठ, madhubani में अठारह, munger में पच्चीस, Muzaffarpur में साठ, nalanda में ग्यारह, nawada में आठ, patna में एक सौ अंठावन, purnea में एक सौ इक्कीस, rohtas में तेरह, saharsa में अंठावन, samastipur में बत्तीस, saran में अंठावन, shiekhpura में दस, sheohar में दो, sitamarhi में चौंतीस, siwan में ग्यारह, supaul में नौ, vaishali में छप्पन, West Champaran में छत्तीस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा दस ऐसे मामलों की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है जिसके सैंपल दूसरे राज्य के हैं, लेकिन वो बिहार के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए थे। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख पचास हजार अंठावन सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान तेईस सौ नवासी मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। बिहार की पहली डिजिटल लाइब्रेरी की हुई शुरुआत। बिहार की पहली डिजिटल लाइब्रेरी की शुरुआत rohtas जिले के देहरी डालमिया नगर परिषद में बीते दिन कर दी गई है। इस डिजिटल लाइब्रेरी का नाम महात्मा बुद्ध पिंक लाइब्रेरी रखा गया है। मिली जानकारी के अनुसार इस पर कुल मिलाकर छप्पन लाख की लागत से इसे तैयार किया गया है। बिहार की अनूठी लाइब्रेरी तमाम अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस होने वाली है। सबसे खास बात यह है कि इसमें महिलाओं के द्वारा संचालित इसे किया जा रहा है। वहीं डेहरी डालमिया नगर की चेयरमैन विशाखा सिंह के मुताबिक लाइब्रेरी में सीनियर सिटीजन और ट्रांसजेंडर के लिए अलग अलग विशेष व्यवस्था है। यहाँ ऑनलाइन और ऑफलाइन पढ़ने की सुविधा उपलब्ध है। यूएसएन नंबर के साथ ही केवल स्मार्ट कार्ड के जरिए लाइब्रेरी में प्रवेश पाया जा सकता है। साथ ही इन हाउस कैफेटेरिया की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है। अगले तीन दिनों तक ठंड से बिहार वासियों को कोई राहत नहीं। बिहार में ठंड का प्रकोप लगातार बढ़ता दिखाई दे रहा है। पश्चिम उत्तर भारत से आ रही सर्द पछुआ हवाओं के कहर से बिहार कड़ाके की ठंड का सामना कर रहा है। राज्य के कई जिलों में ठंड और कनकनी इतनी ज्यादा है कि जम्मू से ज्यादा सर्दी वहां पर महसूस हो रही है। रविवार सुबह भी patna सहित सूबे के करीब एक दर्जन जिलों में न्यूनतम पारा दस डिग्री सेल्सियस से कम रिकॉर्ड किया गया। patna मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो अगले चौबीस घंटे यानी कि इकतीस जनवरी की सुबह तक बक्सर, भोजपुर, rohtas, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, patna, गया, nalanda, shiekhpura, nawada, बेगूसराय, lakhisarai, jehanabad जिले में भारी ठंड की स्थिति बनी रहेगी। इसके साथ ही दक्षिण पूर्वी बिहार को छोड़कर बाकी के जिलों में अलग अलग जगह पर शीत दिवस की चेतावनी भी मौसम विभाग ने जारी कर दी है। सीएचओ, एएनएम और आशा को मिलेगी अतिरिक्त राशि। कोविड 19 के माहौल में स्वास्थ्य उपकेंद्रों और हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर नियोजित कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर और उनकी पोशाक क्षेत्रों में कार्यरत एएनएम और आशा को मानदेय के अतिरिक्त इंसेंटिव देने का फैसला स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार ये इंसेंटिव कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव होगा, जिसकी अधिकतम राशि पंद्रह हजार है। वहीं हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर और उसके पोशाक क्षेत्र में कार्यरत एएनएम और आशा को टीम बेस्ड इंसेंटिव दिया जाएगा, जिसकी अधिकतम राशि पंद्रह सौ और एक हजार बताई गई है।
पर्यटकों के लिए मशहूर हो रहा है VTR का गोवर्धना वन। VTR का गोवर्धना वन प्रकृति का अनुपम वरदान है। शिवालिक की पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित टाइटैनिक का मनोरम दृश्य का सौंदर्य पर्यटकों को अपनी तरफ आकर्षित करता है। पहाड़ के बीचों बीच दूर तक पत्थरों की प्रकृति कारीगरी इसमें नजर आती है। सबसे खास बात यह है कि यहाँ आने वाले पर्यटक जंगल और पहाड़ के साथ कल कल करती नदी की पानी घंटों बैठने के लिए मजबूर हो जाते हैं। आसपास चारों ओर ऊंचे पर्वत श्रृंखलाएं इस बात के प्रमाणित हैं और इसके साथ ही प्रकृति अजेय और अनुपम है। दो पहाड़ी श्रृंखलाओं के बीच एक पहाड़ है जो टाइटैनिक का रूप ले चुका है। इस जगह को लोग टाइटैनिक पॉइंट के नाम से भी जानते हैं। गोवर्धना में आने वाले पर्यटक टाइटैनिक को देखने जरूर आते हैं। बाहर से आने वाले लोगों के लिए यह अद्भुत नजारा है। बिहार के मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए सरकार ने बढ़ाई सुविधा। बिहार के मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों को लेकर इन दिनों बिहार में राजनीतिक गलियारे में भी अलग अलग बयानबाजी देखने को मिल रही है। इसी बीच बिहार सरकार ने मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए सुविधाओं को बढ़ाने का ऐलान किया है, जिसके तहत सरकार अब प्रदेश में संचालित मदरसों के बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई, ई बुक्स और ई लाइब्रेरी आदि की सुविधा मुहैया कराने जा रही है। इसके लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश पर अल्पसंख्यक कल्याण विभाग की तरफ से मदरसों को स्मार्ट बनाने का काम तेजी से किया जा रहा है। विभाग ने सौ बेड की क्षमता वाले छात्रावास और कॉन्फ्रेंस हॉल का निर्माण, कंप्यूटर लैब, ई लाइब्रेरी की स्थापना को 28 करोड़ इकसठ लाख रुपए madhubani, Muzaffarpur, पश्चिम चंपारण, दरभंगा और vaishali जिले के लिए जारी कर दिया है, जिसकी जानकारी अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री मोहम्मद जमा खान ने दी है। बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा का ट्विटर अकाउंट हैक मामले में दर्ज हुआ एफआईआर। साइबर अपराधियों का हुड़दंग इन दिनों बिहार में दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इसी बीच बीते दिन बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा का ट्विटर अकाउंट भी साइबर अपराधियों ने हैक कर लिया। खबर के अनुसार गुरुवार की देर रात तीन बजे साइबर अपराधियों ने उनके अकाउंट को टारगेट किया था। छत्तीस घंटे से अधिक समय तक अकाउंट हैक रखने के बाद उसे बीते दिनों रिकवर किया गया, जिसके बाद ही विधानसभा अध्यक्ष ने गांधी मैदान थाने में एफआईआर दर्ज करवाई है। मिली जानकारी के अनुसार जब विधायक अध्यक्ष ने बीते दिनों अपने ट्विटर अकाउंट को देखा तो उसमें गड़बड़ी होने का पता चला। इसके बाद ही उन्होंने पुलिस को सूचना दी और इस दौरान कई तस्वीरों को भी हटा दिया गया था। वहीं आपत्तिजनक कंटेंट भी उनके अकाउंट से डाल दिए गए थे। दरभंगा एयरपोर्ट पर फिर से टाटा का महाराजा उतरने की है उम्मीद। दरभंगा एयरपोर्ट की जब से शुरुआत हुई है तब से यह एयरपोर्ट अपने नाम कई कीर्तिमान दर्ज कर चुका है। इसी कड़ी में अब दरभंगा एयरपोर्ट पर दशकों पुराना इतिहास दोहराए जाने की उम्मीद जताई जा रही है। जानकारों की माने तो टाटा समूह द्वारा अधिग्रहण के बाद दरभंगा के लिए एयर इंडिया की सेवाएं शुरू होने की उम्मीद जागी है। खबर यही है कि टाटा समूह देश के कई नए शहरों तक एयर इंडिया की सेवाएं उपलब्ध कराने की योजना बना रहा है। इनमें मिथिला की हृदय स्थली दरभंगा का एयरपोर्ट भी शामिल है। दरभंगा एयरपोर्ट पर टाटा की एयरलाइंस का आखिरी विमान करीब सड़सठ साल पहले उतरा था। एयरपोर्ट सूत्रों की माने तो टाटा समूह ने अपने स्टेक होल्डर के साथ नई कार्य योजना पर चर्चा की है। दरभंगा एयरपोर्ट को बेहद कम समय में मिली जबरदस्त कामयाबी के मद्देनजर यहां से सेवाएं शुरू करने की संभावनाएं तलाशी जा रही है। फिलहाल दरभंगा एयरपोर्ट प्राथमिकता में है।
patna में अटल पथ की ही तरह बनेगी नई फोर लेन सड़क। बिहार की राजधानी patna को स्मार्ट बनाने और चमकाने के लिए कई अहम कदम उठाए जा रहे हैं। इसी के तहत शहर में पार्कों के निर्माण को लेकर फोर लेन सड़क बनाने का काम जोर शोर से किया जा रहा है, जिससे आने वाले समय में patna के नागरिकों को सुविधा मिलने वाली है। जानकारों की माने तो इस फोर लेन का निर्माण अटल पथ के तर्ज पर किया जा रहा है, जो कि patna साहिब स्टेशन से जेपी गंगा पथ शतक तक बनाया जाएगा। एक दशमलव पांच पांच किलोमीटर लंबी है ये संपर्क फोर लेन Patna सिटी अशोक राजपथ के ऊपर से गुजरेगी। वहीं घनी आबादी के बीच एक्सप्रेसवे में दोनों ओर मोहल्ले के नागरिक के आवागमन के लिए सर्विस लेन बनाई जाएगी। बिहार राज्य पथ विकास निगम करीब संतावन करोड़ की लागत में इस पथ का निर्माण कराएगा। बिजली बनाने वाली सबसे बड़ी कंपनी एनटीपीसी ने रेलवे से की नाम बदलने की गुहार। बीते कई दिनों से आप आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट की चर्चा जरूर सुन रहे होंगे। हालांकि रेलवे की एनटीपीसी परीक्षा में हुए बवाल का दुष्परिणाम देश की सबसे बड़ी कंपनी एनटीपीसी लिमिटेड यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन को उठानी पड़ रही है। यही कारण है कि नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन ने रेलवे को लेटर लिखकर अपनी परीक्षा का नाम कंपनी के नाम जैसा यानी कि आरआरबी एनटीपीसी रखने पर आपत्ति दर्ज कराई है। इसको लेकर नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन ने रेलवे को पत्र लिखकर कहा कि वो अपनी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज की परीक्षा का पूरा नाम लिखे, जिससे आम लोगों में इसको लेकर कोई कंफ्यूजन ना हो। एनटीपीसी लिमिटेड देश की सबसे बड़ी बिजली उत्पादक कंपनी है। राजद और वामदलों ने एमएलसी चुनाव को लेकर के 21 सीटों पर उतारे प्रत्याशी। बिहार विधान परिषद की 24 सीटों में से 21 सीटों पर राजद और वामदलों की तरफ से प्रत्याशी तय कर दिए गए हैं। इनमें से एक सीट बांका की है, जहां पर सीपीआई प्रत्याशी संजय सर्वमान्य को उतारा गया है। वहीं 20 सीटों पर राजद प्रत्याशी है। बाकी की तीन सीटें मसलन purnea, samastipur, nawada के विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी तय नहीं हो सके हैं। उम्मीदवार उम्मीद है कि इसका चयन आज हो जाएगा। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार कांग्रेस की कथित दावेदारी पर राजद ने अभी तक रुख स्पष्ट नहीं किया है। राजद आलाकमान राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद के हस्ताक्षर युक्त प्रत्याशियों की सूची एक फरवरी को घोषित किए जाने की संभावना है। एमएलसी चुनाव में सीट नहीं मिलने से नाराज हुए मुकेश सहनी। बिहार में जल्द ही विधान परिषद चुनाव की घोषणा होने वाली है। हालांकि इससे पहले ही पार्टियों ने सीट बंटवारे को लेकर के सामंजस्य बिठाना शुरू कर दिया है। इसी कड़ी में हाल ही में एनडीए ने भी सीटों का बंटवारा किया, जिसके तहत भाजपा को तेरह और जदयू को ग्यारह सीटें मिली। वहीं वीआईपी को सीट नहीं मिलने के कारण बेहद ही नाराजगी उसमें दिखाई दे रही है, जिसके तहत ही रविवार को पत्रकारों से बातचीत में मुकेश सहनी ने कहा कि जब हमारी जरूरत थी तो बुलाकर गठबंधन किया, अब लग रहा है कि वो मजबूत हो गए हैं। वो भूल रहे हैं कि बिहार में चल रही सरकार हम और वीआईपी के बल पर ही है। राज्यपाल कोटे से मनोनीत विधान पार्षदों में भी हमारी अनदेखी की गई। बिहार में अब एनडीए का स्वरूप नहीं बचा है। मैं बाहर नहीं जा रहा, मुझे एनडीए से बाहर किया जा रहा है। इतना ही नहीं, उन्होंने सारी सीटों पर प्रत्याशी उतारने का ऐलान भी कर दिया है। आरआरबी एनटीपीसी अभ्यर्थियों को मिला प्रियंका गांधी का साथ। आरआरबी एनटीपीसी का रिजल्ट आने के बाद छात्रों का बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश तक आक्रोश देखने को मिला, जिसके तहत ही छात्रों ने ट्रेनों में जमकर तोड़फोड़ तो की ही, साथ ही उसमें आग भी लगा दी। जिसके बाद से छात्रों के इस कदम को राजनीतिक दलों का समर्थन भी जरूर देखने को मिला। जिसके बाद से ही कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी छात्रों का समर्थन किया था, जिसके बाद ही अब पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी ने भी सोशल मीडिया पर निरंतर छात्रों के साथ एकता दिखाते हुए अपने पोस्ट को जारी किया है। यही कारण है कि आक्रोशित छात्रों ने अपनी फरियाद लेकर प्रियंका गांधी के पास बीते दिन पहुंचने का काम किया और उन्हें अपनी परेशानी से अवगत भी करवाया। इस दौरान छात्रों ने प्रियंका गांधी को बताया कि हम लोग तीन साल से अपने घर से बाहर रहकर तैयारी कर रहे हैं, इसके बावजूद हमारे साथ बहुत गलत हुआ है। जिसके बाद प्रियंका गांधी ने मिलने आए छात्रों से कहा कि सरकार, मंत्री, प्रधानमंत्री बात करने को राजी ही नहीं है। बिहार सरकार को बर्खास्त करे केंद्र। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने बिहार विधान परिषद चुनाव को लेकर अपने दम पर लड़ने का ऐलान तो किया ही, जिसके बाद ही patna पहुंचने पर उन्होंने कहा कि हम कई सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और इसकी घोषणा जल्द ही की जाएगी। वहीं उन्होंने एनडीए गठबंधन में हुई सीट शेयरिंग पर अपना बयान भी जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि जिस तरीके से दो घटक दल वीआईपी और हम की अनदेखी की गई, उसे यही लग रहा है कि कहीं ना कहीं एनडीए में सब कुछ ठीक नहीं है। इस दौरान चिराग ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भी तंज कसते हुए कहा कि बिहार में तीसरे नंबर की पार्टी से शराबबंदी कानून नहीं संभल रहा है, नीतीश सरकार से कुछ भी नहीं संभल रहा है। केंद्र सरकार को बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू कर यहां पर मध्यावधि चुनाव कराना चाहिए ताकि नए सिरे से जनता सरकार चुन सके। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। मोर को उन्नीस में भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया। कोलकाता में उन्नीस सौ तिरासी को पहला शुष्क बंदरगाह शुरू हुआ। भारतीय steel company Tata Anglo inch Ispat company Corus के अधिग्रहण के बाद 2007 में विश्व की पांचवी बड़ी कंपनी बनी। 2008 में भारत अमेरिकी असैन्य परमाणु करार के विवादास्पद हाइड एक्ट कानून के जनक और पूर्व रिपब्लिकन सांसद हेनरी ने हाइड का निधन हुआ था। उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने इकतीस जनवरी साल 2008 को यूपी को पांच साल के अंदर बिजली के मामले में आत्मनिर्भर बनाने के लिए छह हजार एक सौ अड़सठ करोड़ रुपए की विद्युत परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। भारतीय अभिनेत्री प्रीति जिंटा का उन्नीस सौ पचहत्तर में जन्म हुआ। अभिनेत्री अमृता अरोड़ा का इकतीस जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी को जन्म हुआ। उन्नीस सौ इकसठ में बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री Shri Krishna Singh का निधन हुआ। युजवेंद्र चहल की जगह ले सकते हैं रवि बिश्नोई। अनुभवी भारतीय क्रिकेटर दिनेश कार्तिक ने युवा अनकैप्ड भारतीय स्पिन सनसनी रवि बिश्नोई को वनडे टीम में स्थान बनाने के लिए senior leg spinner Yuzvendra Chahal को चुनौती देने का समर्थन किया है। ये देखते हुए कि सीमित ओवर के क्रिकेट में युजवेंद्र चहल अपनी गेंदबाजी में विकल्प की कमी के कारण बल्लेबाजों को ज्यादा परेशान नहीं कर सके हैं। क्रिकबज के साथ हुई बातचीत में कार्तिक ने कहा कि चहल भाग्यशाली रहे क्योंकि कलाई स्पिन चुनौतियों के कारण भी वो टीम में बने रहे। उन्हें लगता है कि चहल के अलावा भारत के पास वर्तमान में राहुल चाहर और बिश्नोई के रूप में दो अन्य लेग स्पिन विकल्प मौजूद है। आसानी से काम करेगा पेटीएम का ऑटो पेमेंट फीचर। आज हम आपको पेटीएम ऑटो पेमेंट का फीचर कैसे काम करता है इसका तरीका बताने वाले हैं। पेटीएम ऑटोमेटिक बिल जनरेट होने पर आपको बिल की डिटेल्स चेक करता है और तारीख से तीन दिन पहले या फिर बिल जनरेट होने के दिन बिल का भुगतान करता है। इसका नोटिफिकेशन आपको एसएमएस और ईमेल के जरिए दे दिया जाता है। इसके लिए पेटीएम कोई भी अतिरिक्त चार्ज नहीं वसूलता। ध्यान देने वाली बात यह है कि बिल का भुगतान आपके पेटीएम वॉलेट में मौजूदा पैसों से ही होता है, जिसके तहत ही भुगतान के समय अगर आपके वॉलेट में पर्याप्त धनराशि नहीं होगी तो आपके लिंक किए गए क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से पैसे अपने आप डेबिट हो जाएंगे। अगर आपने अपने कार्ड के डिटेल्स को लिंक नहीं किया है तो बिल भुगतान फेल हो जाएगा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नेहा सिंह, बबीता यादव, अनिता कुमारी, युगल कुमार, गौतम कुमार, अमित कुमार, नारायण कुमार, मिथुन कुमार पंडित, हिमू जायसवाल, शिव कुमार, रंजीत कुमार, संतोष कुमार, शिव कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आपके आसपास बिहार सरकार की नल जल योजना पहुंची है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।